आज इस विशे में मैं बादचीत करना चाहता हूँ वो पवित्रा आत्मा के विशे में है कुछ दिनों से हम लोग हफता में हर इत्वार को हम लोगों ने इसके विशे में बादचीत करते थे आज हम जानना चाहते हैं कि ये पवित्रा आत्मा का जो बक्तिश्मा है क्यों हमें जरूरत है, क्यों परमेश्वर ने इस सो हमें दिया है, क्या हम कर सकते हैं, क्या फाइदा है इसे कलिश्या के लिए, वेक्तिगत से हमारे लिए, उस पर मैं कुछ विचार लाना चाहता हूँ, हम लोग पूरा तो नहीं कर पाएंगे, यह लंबा सबक है, लेकिन उठा सकते हैं, प्रात्ना करिम, धन्यवाद सर्व शक्तिमान परमेश्वर, तुमहान है राजाओं का राजव प्रभू का प्रभू, और हमें अधूरा नहीं छोड़ा है, सभी तरह से तुने हमें आशिशों से भर्पूत किया है, भरकसों से भर्पूर किया है, आत्मिक स अमर्थ को दिया है, सिक्षा दिया है, बल दिया है, जिसमें कि हम तुमारे अच्छे सिवक बन सकें, अच्छे विश्वासी बन सकें, और तुमारे नाम की महिमाव प्रशन सा कर सकें, आज जो हम पवितरात्म के विशे में कुछ और बातचीत करेंगे, मेरे ही प्रात्ना ह कि तो पुवित्रा आत्मा से हमें अभी शेक कर दे कि जो कुछ कहा जाएगा उसके दोबरा, हम सब लोग यहां पर आत्मिक उन्नती को पराप करेंगे, ईश्यू के नाम से, आमें, आमें, प्रीज दोड़, यही सवाल मैं आज करना चाहता हूं कि यह पुवित्रा आत्मा का जो अभी शेक है यह पुवित्रा आत्मा का बक्तिश्मा, इसका कारण क्या है, क्यों हमें दिया जता है, क्या फाइदा है इसे, इस पुवित्रा आत्मा से, यह पुवित्रा आत्मा का जो बक्तिश्मा है, यह से जो हम लोग अभी शेक किये हुए है, क्या है, इसका क्या मत हमारी जीवन के लिए इससे क्या फाइदा है इसके जवाब संचिप में अगर हमनों देंगे तो यही है कि वो हमें जो पवित्रा अत्मास है जब हम बक्तिश्मा को प्राप करते हैं तो विश्वासियों को तरह-तरह के सामर्थ को देता हैं जिसमें की हम लोग उसके काम कर सके वी तरह के ताकत से हुर हमें बिलकुल दुस्ता बना देता है फरक कर देता है हमारे जीवन में मैं चाहता हूँ आज हम लोग एक भाग को पड़े पहला सेम्मल के किताब से पहला सेम्मल चप्टर 16 ब्रस 12 और 13 को हम लोग पढ़ेंगे चिप्टर 12 और 16 यहां पर यह घटना जो है हम लोग अगर आप दाउद की विश्यम जानते हो कि कैसे सैमॉल को चुना गया था कि जाओ तुम एक राजा को नुक करो और वो सब को देखा परिवार में और उसके बाद यह शब जो यहां पर है हम लोग यह वर्स जो है आता है उसने दाउद की घर पर जब गया तो मैं पूरा घटना नहीं बताना चाहता है वो यहां पर इस समय आप इस भाग को पढ़ ले ना लेकिन जब उसने दाउद को बलाया दाउद घर पर नहीं था लेकि और उसके तो लाली जलगती थी और उसके आँखे सुन्दर और उसका रूप सुन्डेल था, तब यहुआ ने कहा, यहां से मैं आपको आप ध्यान दे, तब यहुआ ने कहा, सेम्मॉल से कहा, उठकर इसका अभिशेक कर, यह दाउद के विशे में बताता है, जो उपर में अम जलगती थी और उसकी आँखे सुन्दर और उसका रूप सुन्डेल और तब यहुआ ने सेम्मॉल से कहा, उठकर इसका अभिशेक कर, यही है, निक्स बिस, तब सेम्मॉल ने अपना तेल का सिंग लेकर उसके भाईयों के मध्य में उसका अभिशेक किया, और उस दिन से ल दाउद पर बल से उतरता रहा, तब शामॉल उठकर रामा को चला गया, दो चीज यहां पर हुआ, शामॉल ने उसको तेल से, उसके उपर तेल को लगाया, जैसे उन लिगों में उलो करते थे, उसके उपर छोड़ा, अभिशेक किया, फिर उसके बांध में हम लों पढ़त यहां का आत्मा दाउद पर बल से उतरता था, तो यह जो बाहरी अभिशेक किया था वो तेल से, लेकिन भीतर उसके एक और चीज़ हुआ, और वो था पवितर आत्मा, और अगर आप दाउद के कहानी से पढ़ोगे, सुनोगे उसके विचे में, तो आप देखोगे कि वो क पुराने नियम में हम दो पड़ते हैं, और नया नियम में भी हम दो देखने हैं कि छह जगह पर लोगों को अभिशेक किया गया, और ये अभिशेक के दुआदा उनको खास सामर्द मिलता था, उनको ताकत मिलता था, क्योंकि पवीतर आत्मा उनके अंदर आता था और पवित्र आत्मा के द्वारा वे भारी-भारी काम करते थे राजा दाउद जो भविशी का राजा था यहूदियों का यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि उसको उसके उपर टेल छोड़ा गया ये उस दिन का रिवाज था और ये तेल जो था, पौवित्राइत्मा का चिन्द था, लच्छन था, और फिर उसके अंदर में ये शब्दियां पर बहुत जरूर लिखा हुआ है, कि पौवित्राइत्मा यहोअ का आत्मा दाउद पर बल से उतरता था उसके बाद, तो पौव आप देखो कि कैसे भारी-भारी काम उसने किया तो यह जो पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा है पवित्रा आत्मा से अभिशेक किया हुआ यह क्या है क्या हम लोग सीखते हैं इसे क्या मतलब होता है कि हम पवित्रा आत्मा से अविशेक हो जाए या पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा को प्राप करें क्यों जिसे मैं बता है बहुत इस संखिप में हम लोग इस पर देखेंगे बहुत समय नहीं लेना चाहता हूं लेकिन जरूरी चीज़ है और इस पर आप जरूर से ध्यान दे दूसरा कुरिंटियों के किताब में लिखा है चप्टर 1, verse 21 में 2nd Corinthians और जो हमें तुम्हारे साथ मसी में और जो हमें तुम्हारे साथ मसी में धिर्ग करता है और जिसने हमें अभिशेक किया वही परमेशवर है Next, verse जिसने हम पर छांप भी कर दी है और बयान में आत्मा को हमारे मनों में दे दिया पवित्रा आत्मा को हमारे मनों में दे दिया तो हम लोग क्या देखते हैं कि पुराने नियम में हम लोग ने देखा किस तरह से धावूद के उपर अभिशेक किया गया, तेल से फिर पवित्रा आत्मा उसके अंदर आया, राजा दावुद को अभिशेक किया गया, अगर हम दिखेंगे तो कई एक लोगों को भी इस तरह से पवित्रा आत्मा से अभिशेक किया गया, पौल के विशे में हम लोग पढ़ते हैं, उसको पवित् आत्मा के बक्तिश्मा प्राप करके और तभी हम लोग उसके काम में लगे हुए हैं और कई एक करोड़ों लोग दुनिया में हैं जो इस पवित्रा आत्मा से विशेख होकर आउपर मेश्र के काम करते हैं जिसे मैंने बता हैं हमारा जो एसम्मली दूप गौर्ड है सबसे जो तोड तोड से बढ़ने वाला कलीशिया है क्योंकि पवित्रा आत्मा पर हम लोग भरोसा रखते हैं अपने शक्ति एपने बुद्धी पर नहीं लेकिन पवित्रा आत्मा में और मैं जानता हूँ खुद भेक्तिकत रूप से कि अगर पवित्रा आत्मा का विशेक्ता मेरे उपर नहीं रहता, वक्तिश्मा को मैं नहीं प्राप करता है, तो आज यहां पर उपदेश देने में शाइद मुझे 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 पढ़ जाता हम, तो हम लोग थोड़ी जल्दी से कुछ देखें यहां पर, कि यह पोवित्रा आत्मा का वी शेख, क्यों होता है, X chapter 1 verse 8 में हम लोग तक देख, 5 और 8 में, X chapter 1 verse 5 and 8, यहां पर, चेलों से बात यह होता है, प्रभू ईश्व मसी जबाया हैं, उसने उनको बताया है, याद रखना जिश्व मेरे बताया था, कि उनको आग्या मिला था, कि जाओ सारे संसार में सु समाचार प्रचार करो, मैथ्व 28 में, X chapter 15 में हम लोग बढ़ते हैं इसके विशे में, कि प्रभू ईश्व मसी ने उनको हुक्म दिया था, जाओ सारे संसार में सु समाचार प्रचार करो, लेकिन यह लोग नहीं कर पाई थे, और जब उन ईश्व मसी को पकड़वाया गया, जब उसको पकड़वाया गया, जब लेक गया गया, उसके उपर सजा देने के लिए, कुरुश पर चड़़वाया गया थे, तो यह चेले लोग सब भाग गये थे, वह लोग जानते थे, प्रभू ईश्व मसी का हुक्म क्या था, लेकिन सब भाग गये थे, और ईश्व मसी मिट्यू के बाद उनसे मिलता ह और उसने उनको यह बात बता है, कि तुम कहीं नहीं जाओ, थोड़े ही दिनों में, तुम पवित्रा आत्मा को प्राप करोगे, सामढ़ पाओगे, पुरिश अब दिया, वेस फाइब, वेस एट, और राइट, उसने उसे को बता है, क्योंकि, यहुन्ना ने तो पानी से बक्तिश्मा दिया, परन्तु थोड़े दिनों के बाद, तुम पवित्रा आत्मा से बक्तिश्मा पाओगे, निक्स्ट वेस, सो उन्हों ने एकटे होकर उससे पूछा कि, हे प्रभू, क्या तू इसी समय इसरायल को राज्य फेर देगा, उसने उनसे कहा, इन समयों या कालों को जानना, जिनको पिता ने अपने ही दिकार में रखा है, तुम्हारा काम नहीं, वर्स एट, यह सब को जानना चाहिए, इसको मेमराइज कर लो, और अच्छी तरह जानो, यह प्रतिग्या तुम्हारे लिए है, यह पवित्रा आत्मा का खास मतलब है, हमें प्रभू इश्य मसीष ने हमें दिया, परन्तु जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा, तब तुम सामर्द पाओगे, और जरुशलम और सारे यहुदिया और सामरिया में, प्रित्वी के छोर-छोर, छोर तक मेरे गवा होगे, जब हम लोग इसके विशे में सोचते हैं, पवित्रा आत्मा के विशे में, यह विर्स जो है, यह बहुत ही खास विर्स है, यह प्रभू इश्य मसी का अपना बचन है, उससे कहा कि, तुम थोड़ी देर बाद, दिन बाद, तुमारे उपर सामर्द आएगा, कहीं नहीं जा कि जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा, तुम सामर्द पाओगे, और जरुसलम और सारे यहुदिया और समर्या में, और पृत्वी के छोड़ तक मेरे गवाँ बनोगे, प्रभू इश्य मसीरन को याग्या दिया था, अब फिर से यहां बताता है, कि तुम मेरे कि जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा तब तुम मेरे गवाँ बनोगे, तो यह बहुत दरूरी चीज़ है यहां पर, खास कारण पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा था कि तुम्हें सामर्थ मेलेगा कि तुम ईश्य मसीखर के गवा बन सको, इश्य मसीखर के गवाँ यह पर नहीं हो तो शायद यह आपके लिए कुछ इसका मतलब नहीं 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 देगा लेकिन अगर मंसे भी स्वासी हो तो यह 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 प्रभू इशु मसी का पच्छन तुमारे लिए तुम पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा पाऊगे और तुम मेरे गवहां बनोगे मसी भी विश्वासी लोग डरते हैं गवहा देने में और क्योंकि वे लोग ऐसे सोचते हैं कि हम पढ़ा लिका नहीं है या हम बात नहीं सकता करें अच्छा से या हम समझता नहीं अच्छा से तो मैं गवहां नहीं दे सकता हूँ क्योंकि यह लोग सोचते हैं बहुत से मसी विश्वासी लोग ऐसे सोचते हैं कि गवहा देना मेरे अपने शक्ती से करूँगा और इसलिए हम लोग असफल रहते हैं अपने सामर्थ से हम लोग सोचते हैं गवहा देने के लिए लेकि नहीं कहां उसने कहां तुम सामर्थ पाओगे कब जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा तब तुम मेरे गवहा बनोगे शायद आपको गरवड़ी होता है दुख लगता है डरते हो गवहा देने में मैं आपको बताना ताओं कि अपने सामर्थ से नहीं सोचो अपने सामर्थ से करने के लिए नहीं तुम जाओ वहा देने के लिए गरबड़ी हो जाएगा क्योंकि प्रवीश मसीय ने खुद अपने आप कहा तुम सामर्थ पाओगे और तुम मेरे गवा बनोगे जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा ये जो शब्द है यहाँ पर इंग्लिश में यू शल रसीव पाओवा आफटर द अपन यू वो शब्द जो पाओवा है ये ग्रीक भाशा के अनुवाद किया गया है और इंग्लिश में शायद बहुत अची तरह से नहीं अनुवाद किया गया है लेकिन ये ग्रीक में है डुनमिस मैं बता है इसके विशे में में फिर बताता हूँ ग्रीक शब्द जो है वो है डुनमिस और जानते हो डाइनमाइट जो हमारा इंग्लिश वो डाइनमाइट है इसी शब्स से आता है डुनमिस से अंग्रेजी शब्द जो है डाइनमाइट आता है मतलब यहां पर अभी पत्थर फोड़ा जाएगा, डाइनमाइट लगा कर दागा जाएगा, और पत्थर सब तरफ पहलते हैं, सब कोई अपने अपने घर पे जा जाते हैं, मुझे याद है, इस काफी दिन के बाद मही बताता हूं, 47, 48, 49, आओ उन दिनों में, तो सब को अप चीज़ प्रभु ईश्य मसेने कहा, कि तुम्हारे में एक इसा सामर्थ आएगा, तुम्हारे अंदर में आएगा, जो बाहर उसका असर पड़ेगा, बाहर उसका असर पड़े, क्योंकि तुम जाकर चब घवाध होगे, तो लोग मसी के विश्वासी बन सकेंगे, तुम्हा पर आपमा तुम पर आएगा तब तुम मेरे कवाबनोगे और मेरे पिछले अपता बताया यह पवित्रात्मा हमारे लिए हमारा विश्वास है यह दो काम करता है एक है एक अच्छा जैवंत मसी जीवन के लिए निर्वा करने के लिए वो उसे से मसी विश्वासी हैं जो एक अच्छा जीवन नहीं रिख पते हैं कुछ ना कुछ गरबड़ी हो जाता है उनके जीवन में कुछना कुछ गल्ट मारग में पुछ लिय जाते हुं कोशिस करते हुं अपने ताकत से वे कोशिस करते हιं नया साल आता है, रिजूलुशन बनाते है आच से मैं ये नहीं करूँगा और बस देके दाम अबाता है तो टो यह नहीं करोगा, वे जानते हैं, गल्थ काम है, और वे कहते हैं, हम लोग करेंगे, नहीं करेंगे, लेकि फिर से वही से काम करते रहते हैं, क्यों? क्योंकि अपने ताकत से हम लोग कोशिश करते हैं, अपने ताकत से तुम कभी नहीं कर पाओगे, बहुत मुश्किल हैं, एक पवित्र जीवन अच्छा सुन्दर जीवन निर्वा करने के लिए पवित्र जीवन निर्वा करने के लिए और साथ साथ वो तुम्हें सामर्द देगा उसके सेवा करने के लिए प्रचार करने के लिए उसके लिए काम करने के लिए उसके लिए जो कुछ तुम्हें चाहि चाहे बुरे आदित को छोड़ाना, बुरे कामों से दूर होना, पाप के जीवन से दूर होना, अपने आप नहीं करते हैं, तो मैं इश्यू मसी के सामर्द के ज़रूरत, पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा के ज़रूरत हैं, एक चीज़ में बताना चाहता हूं, कि कोई एक मस से भिश्वासी जो पवित्रात्मा में बक्तिश्मा परप किया है, वो बिना ताकत नहीं है, वो नहीं कर सकता है, मुझ में ये सामर्त नहीं है कुछ काम करने के लिए ताकत नहीं है एक अच्छा जीवन निर्वा करने के लिए बुरे आज़तों को छोड़ने के लिए सुसमचार प्रचार करने के लिए मेरे पास ताकत नहीं है अगर तुम पवित्रात्मा है बक्तिश्मा पराप की हो तो तुम्हारे पास है there is no powerless Christian if you are baptized in the Holy Spirit जो मसीब विश्वासी लोग थे मैंने इसके विश्वासी बता है यह चेले लोग डर से भाग गये थे इश्व को त्याग दिये थे पत्रस के विश्वासी लोग थे वो दूर चला गया था, दूर से देखता था सब भाग गये थे, कोई नहीं रहा हूँ आपर जब इश्व को पकड़वाय गया लेकिन इश्व जब जीवित देख तो उसने कहा है तुम जाओ तहरो जरुसलम में कहीं नहीं जाना जब तक कि तुम्हारे उपर पवित्रा आत्मा नहीं आ जाए और जब तुम पवित्रा आत्मा बाओगे तब मेरे गवावन होगे तो हम लोग क्या देखते हैं वहीं चेले लोग जो डर के मारे भाग गए थे वहीं चेले लोग जो दूर चले गए थे छोड़ के चला गए थे वहीं चेले लोग प्रचार करना शुरू कर दिये बाइबल में हम लोग पढ़ते हैं पत्रस के विशे में जो छोड़ के चला गया था एक च्छोड़ा लड़की के सामने उसने इश्यू को नहकार दिया था अब वो तीन हजार से ज्याना लोगों के सामने खड़ा हुकर और उबदेश देता है और बताता उनको इश्यू मसेज जिसको परमेश्वर ने चुना है हमारे बीच में भेजा तुम लोगों ने उसको क्रूस पर चड़ाया नव कहां से पाहिव पत्रस को यह सामर्थ मिला यह हिम्मत कहां से मिला यह हजारों लोग जो वहां पर खड़े थे उनको दोश लगा कि तुम लोगों ने उसको क्रूस पर चड़ाया बीच में कुछ हुआ ना पावित्रात्मा का बक्तिश्मा उसने प्राप किया पर लोग यह बक्तिश्मा हमारे लिए आपके लिए हमारे लिए हमारे बच्चों के लिए हमारे बाकी संतान के लिए यह पावित्रात्मा का बक्तिश्मा है इसके खोजी करना चाहिए आपको चाहिए इसके बहुत ही जरूरत है अगर हम उसके अच्छा गवाँ बने जाए एक अच्छा मसी विश्वासी बनना चाहते तो पवित्रात्मा के बक्तिश्मा बहुत ही जरूरत है आपके लिए पवित्रात्मा के बक्तिश्मा तुम्हें एक अच्छा गवा बना जिलता हैं। तुम अपने भुद्धी, अपना जो गुन है उसके द्वारा नहीं। लेकिन पवित्रात्मा के स्वारा, सामर्थ के द्वारा तुम प्रचार कर सकते हूं। प्रभी शुमसी ने प्रतिक्या किया था। जिसे मैंने बताया हूं। मैं दोधाता हूं। यह बात जिसमें आप अच्छी तासे जानना हूं। कि तुम्हें सामर्थ मिलेगा कब? जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा। आप डरते हो, घबडाते हो, आप इशु के लिए कुछ करना चाहते हों। लेकिन करने ही पाते हों। सामर्थ के जरूरत है। पवित्रात्मा के जरूरत है। यह पवित्रात्मा जब पवित्रात्मा जब इशु का आत्मा तुमारे में आता है। और जब यह आत्मा हमारे में आजाता है। कुछ जल्दी से बताना चाहता हूं। Luke chapter 4 verse 18 और 19 को हम लोग पड़ेंगे। कि प्रभु का आत्मा मुझ पर है। इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमचार सुनाने के लिए मेरा अभिशेक किया है। और मुझे इसलिए भेजा है कि बंधुओं को छुटकारे का और अंधुओं को दृष्टी पाने का सुसमचार प्रचार करूं। और कुछले हुओं को छुडाओं। और प्रभु के प्रसंद रहने के वर्ष का प्रचार करूं। Go back to verse 18 and keep it there. Verse 18 को on करके यहाँ पर रखो जिसमें सब लोग देख सकें। इस वर्ष में आप देखो लिखा हुआ है कि जब पवित्र आत्मा उसके उपर आएगा। प्रभु का आत्मा मुझ पर है। उसका आत्मा पवित्र आत्मा उसके उपर है। तो वो कहता है कि क्या कहता है। कि मैं कंगालों को सुसमचार प्रचार करूंगा। जो दुख में हम जाने कंगाल कोन है। जिनके पास कुछ हैंगी नहीं। उनके बीच में जाकर मैं शुसमचार प्रचार करूंगा। यह सामर्थ में मिलता है कि यह शुभ संदेश। प्रभु ईश्व मसी का शुभ संदेश। गिरे से गिरे लोगों के बीच में जाकर प्रचार करूँ कब हम लोग करेंगे जब पवित्रा आत्मा के आत्मा हमारे उपर आएगा दूसरा चीज़ हम लोगों वहाँ पर देखते हैं कि छुटकारा पाने के लिए इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमचा सुनाने के लिए मेरे अभिशे किया है और मुझे इसलिए भेजा है कि बंधूं को छुटकारा चुटकारे का और अंधों को दृष्टे बंधूं को छुटकारा जो आत्मिक रूप से बंधन में है बंदे हुए है जैल में है पाप के जैल में है ड्रग्स के जैल में है नगोना पीने का आदत उन में है दारू पीने का अंदत है तंबाकू पीने का आदत है और इस तरह से वे बिलकुल तूटे हुए बंधन में है और वे चाहते हैं छुटकारा पाने के लिए यहां पर रु इसलिए भेजा है कि बंधों को छुट्कारा दें। बंधों का बतला हिए कोई एक आदत वगेर से हम अचीज ondan होगी जिससे इसलिए छुट्कारा पानां चाते हैं लिगी नई पा सबीदें। कोशिश करते हैं पाने के लिए लिए उसका आत्मा हमें मिला है जिसमें हम बंधों को छुटकारा दें फिर वहाँ पर आगे करता है छुटकारा पाने के लिए अंधों को दृष्टी पाने का सुसमचार पिरित लोगों को छुटकारा देने के लिए अंधों को आखें देने के लिए याने की चंगाई करने के लिए वो सामर्थ हमें मिलता है कि बिमारों पर हम हाथ रखे और वे चंगाई को प्राप करें इश्यू के नाम से मेरे नाम से नहीं तुम्हारे अपने नाम से नहीं ले ये ताकत भूए मिलता है, ये शारीरी क्रूब से आत्मी क्रूब से छंगाई हमें देता है, और छंगाई जीसे हम लो जानते हैं कि मसीः विश्वासी जो पवित्रा आत्मा में बक्तिश्मा प्राप किया हैं उनके द्वारा आप बहुत से लचंगाई को पराप करते हैं, आप यहाँ और कहीं पर नहीं सुनोगे, लेकिन जो लोग पवित्रा आत्मा से अभिशे किये हुए हैं, वे लोग परात्ना करते हैं, बिमारों के लिए और वे चंगाई को पराप करते हैं, फिर आगे मिलोपड़ते हैं, अमनो प्रोचार करने के लिए आप चाहते हैं लोगों को बताने के लिए ये सुसमाचार गुड़ न्यूज गॉस्पल नहीं कर सकते हो पवित्रा आत्मा के बक्तिश्मा के बहुती ज़रूरत है फिर उन देखते आखरी मौलिका है कुछले वो को छुडाओं कुछले वो को छुड के लिए ये लोग जो दबे हुए हैं चंगाई पात ना चाहते हैं शेयुड़ के बंधन में बंधे हुए हैं और तरह तरह के दबाओन के उपर हैं खासकर शेयुड़ के बंधन जो अहां पर आखरी में कुछले हुऊ को छुडा हूँ शेय। के हाथों से वे कुछ ले गए बरबाद कर दिया गया उनको जिंगल प्रभु इश्यू हमें पवित्र आत्मा से अभी श्रीक करता है कि हम इनको जाकर सुसमाचार दे और कि वे छुटकारा पाएं बाइबल में हम लोग सीखते हैं कि एक पवित्र आत्मा ही के द्वारा हम लोग इसमें ज्यादा सफलता पराप कर सकते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर बहुत ही जिसे में बहुत ही संक्षिप में पवित्रा आत्मा हमें मिलता है उसके बक्तिश्मा को हम प्राप करते हैं तो हम ऐसे से काम को कर सकते हैं जो साधारन रूपसे हम लो नहीं कर पायेगे अपने बुद्धी, अपने समझ, अपने सामर्ट से अपने सिख्षा से, अपने पैसा से कोई भी चीज से नहीं कर पाएंगे लेकिन जब पवित्रा आत्मा हमारे उपर आता है जब आत्मा के सामर्थ से हम लोग करते हैं तो ये चेले लोग जो डर के भाग गए थे वे लोग जाकर सभी जगा पर सुसमचार प्रचार किये जब जरुसलम में जब कष्ट उनके उपर आया परसिक्विशन हुआ तो ये लोग जब जरुसलम से तितर बितर हो गए ये मस्जी विश्वासी लोग भाग गए वहां से भाग कर कहीं जाकर छिप नहीं गए लेकिन वे गए जगा जगा पर और बाइबल में बता जहां जहां वे गए वहां पर वे सुसमाचार प्रचार किये जिस जिस गाओं में वे गए वहां सुसमाचार प्रचार किये जिस देश में वे गए वहां पर उन्होंने सुसमाचार प्रचार किया और इसलिए इमनों पढ़ते हैं करीब पांच साल के बीच में, उस समय का दुनिया में कोणे में सुसमाचार फैल गया। क्योंकि यह लोग पवीतरहात्में ОБशच्यक हुए। और पवीतरात्म से अविश्यक होने से पहले, वे लोग कहीं भी नहीं गये थे। दर के वे लोग चिफ भगें चिफ़ें हुएते, यही चीज आत्मा हमारे जीवन में करता है, अच्छा काम करने के लिए, सुसमचार प्रचार करने के लिए, पर मेश्वर के आत्मा हमारे उपर आता है, परिये लोग, अगर हम लोग देखना चाहते हैं कि हमारे परिवार के लोग, हमारे गाओं के लोग हमारे मेत्र, हमारे नोकली के इस्थान पर लोग प्रभु ईश्यू मसी के विश्वासी बने तो यह पुइतरा आत्मा के सामर्द के ज़रूरत है उससे अभी शेक होकर हम लोग जाकर सुस्मचार प्रनाची करें यह है जो हम लोग इसके द्वारा लोगों को ला सकते हैं हमें सामर्ट मिलता है, हमें हिंदी हिम्मत मिलता है और जानते हो पवित्रहत्मा भी हमें मदद करता है कि हम बाइबल को पढ़ें बाइबल को पढ़ने के लिए हमें उच्छा करता है और उसे पढ़ने के लिए नहीं कि बाइबल को बाइबल में जोरती ला दे प्रकाश छोड़े जो हम लोग उसको पढ़ते हैं कभी-कभी समझ में नहीं आता तो हम लोग प्रात्ना करें यह पवित्रा आत्मा, हम लोग जानते हैं, समझना चाते हैं इसको, तो प्रकाश आता है कि इस विशस को हम लोग समझ सके, पवित्रा आत्मा के द्वारा हम लोग समझ पाएंगे, और स्थाफ से हमें पता लगता है, पवित्रा आत्मा के काम यह है हमें मदद करने के लिए हमें सिक्षा देने के लिए हमें कोई मनुष्ट के ज़रूरत नहीं है अगर है ठीक है कोई सिक्षा देता है रेकिन पवित्रा आत्मा तुमें सिक्षा देगा जब तुम बाइबल को पड़ोगे मैं इस भाग को पढ़ता हूँ, समझ नहीं पाता हूँ मैं इसमें प्रकाश चाहता हूँ, इसमें मैं जयोती चाहता हूँ और पवित्रात्मा तुम्हें जयोती देगा इस काम को करने के लिए तो पवित्रात्मा के द्वारा हमें गवाद देने के लिए सामर्थ मिलता है पवित्रात्मा के द्वारा हम जो सुस्मचार है उसको प्रचार करते है पवित्रात्मा हमें सामर्थ देता है कि जो लोग बंधन में है तरह तरह के बुरे आदतों के बंधन में है वे छुटकारा पाना चाहते हैं नहीं पा सकते हैं लेकिन पवित्रात्मा के सामर्थ से वे लोग छुटकारा पा सकते हैं पवित्रात्मा के सामर्थ के द्वारा हम लोग चंगाई को दे सकते हैं लोग जो अंधे हैं जो लंगडे हैं, लूले हैं, बिमारी में हैं, उनको उनके लिए हम प्रातना कर सकते हैं, कि वे चंगाई को प्रात करते हैं, पवित्रात्मा के द्वारा हम लोग उनको जो शेटान के बंधन में बंदे हुए हैं, उससे सताई जाते हैं, शेटान पकड़ाजी से हम लोग बत पवित्रा आत्मा ही के द्वारा हम लोग जो शेयतान के ताकत को तोड़ सकते हैं अपने सामर्द से हम लोग कभी नहीं कर पाएंगे बहुत लोगों को शेयतान सताता है पकड़ा हुआ बुरे आदतों में फसा कर रखा है गल्त मार्ग में ले जाता है वोई छुटकारा पाना चाते हैं नहीं मिलता है लेकिन पवित्रा आत्मा के सामर्द के द्वारा शेयतान को भागना पड़ेगा फ्रेस दोलोन और वह ही हमारे लिए एक चीज है जो और किसी के पास नहीं है और पवित्रा आत्मा के द्वारा हमें वो सिख्षा मिलता है बचन में बचन का सिख्षा मिलता है जिसमें हम लोग आत्मिक रूप से और बलवन्त होते चले जाए हमारा बुद्धी जो है आत्मिक रूप से और भी मजबूत होते चले जाए हम लोगा ज्यान नहीं रहे कि परमेशुर हमसे क्या चाहता है जब बाइबल हमें पढ़ेंगे तो पवितरात्मा हमें समझ देगा ज्यान देगा और प्रकाश लाकर उसको हमें समझाएगा कि इसका मतलब क्या है तो प्रिये लोग मैं आज बहुत ही संग्चिप में पवितरात्मा का बक्तिश्मा जो है उसके विश्रे में बताता हूँ कितना ज़रूरत है आपके लिए और मेरे लिए हर एक मस्जी विश्वासी के लिए यह है हम लोगों ने बढ़ा यहाँ पर पत्रस बताया कि यह तुम्हारे लिए है तुम्हारे बाल बच्चों के लिए है तुम्हारे सबी लोगों के लिए जो लोग विश्वास करेंगे उनके लिए पवितरात्मा का बक्तिश्मा है आपके लिए हम लोग यहाँ पर है कई एक लोग पवितरात्मा के बक्तिश्मा पराप के है और जानते हैं इसका मतलब क्या है, इससे क्या हमें मिलता है, आपने नहीं प्राप किया इसका खोजी करो, खोजी करो जब तक कि तुम पवित्रा आत्मा में बक्तिश्मा प्राप नहीं कर लो, प्रात्ना करो, प्रात्ना करो, समय निकालो, घर पर, चर्च में आकर, जब तु क्यों नहीं, इसे बता दो कब तुम आना चाहते हो, दर्वजा खुला देगा आप आ सकते हो, कोई भी एक समया आकर यहां पर प्राहत ना कर सकते हो, कोई तुम्हें नहीं रोकेगा प्राहत ना करने के लिए, और मेश्र के आशिश आपके उपर रहेगा, आप लोग तुम मे करे साथ में खड़े हो जाए समया